नमस्कार दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करते हैं अपने यूटूब चैनल भी एचु वाले दोई स्टोरी का पर जैसे कि आप सभी का CVT PG का जो रिजल्ट है वो NTA के द्वारा जारी तो कर दिया गया है लेकिन बहुत सारे बच्चे के जो माक्स हैं वो काफी कम आ गये हैं यानि कि जो एंसर की में माक्स आ रहे थे फाइनल एंसर की में उसके हिसाब से स्कूर कार्ट पर जो माक्स दिख रहा है वो काफी कम दिख रहा है बहुत सारे क्वेश्चन को चैलेंज करने के बाद भी उसका जो माक्स है वो मिला नहीं है यानि कि बढ़ा नह तो उसका reply NTA ने दिया है और यहां जो है वो भी CET PG का ही बच्चा है और इसने जो है अपना जो इसकी समस्या थी उसको इसने tweet के माध्यम से एंटीय आ को जानकारी दिया है तो एंटीय ने reply किया है तो जिसके हिसाब से हम कह सकते हैं कि हो सकता है कि जैसे CET UG के बच्चों के scorecard में बदला हुए हैं वैसे PG के भी scorecard में बदला हो सकते हैं तो थोड़ा सा इंतजार करना होगा लेकिन क्योंकि बहुत सारे बच्चों के marks जो 80-80 नमबर ऐसे कम हो गए हैं जो की काफी बड़ा एक आंतर होता है तो कोई न कोई result में गड़बड़ी की गई है NTA की तरफ से तो हो सकता है इसमें सुधार किया जाए यानि कि जो इसने final जारी कर दिया है वो तो ठीक है लेकिन अभी भी कुछ जिनके साथ थोड़ा बहुत खिलवार किया गया है NTA के द्वारा उनमें सुधार किया जाएगा तो जो न्यूज है NTA की तरफ से जो रिपलाई है बच्चे को किया गया है देखिए किसी बच्चे ने ट्わE किया था NTA को अपनी जो समस्या थी इसलिए मैं भी आप लोगों को कह रहा था कि आप लोग जादा से जादा ट्वीट कीजिएगा ताकि NTA को पताचले कि उसने क्या गलती की है तो अभी भीजाएगे और और अपनी समस्याओं के साथ NTA को टेग करके उसको ट्वीट कीजिए ताकि आपकी भी समस्या जो है NTA को पता चले कि नहीं ऐसी समस्या किसी एक दो बच्चे के साथ नहीं है बहुत सारे बच्चों के साथ है तो हो सकता है कि आपकी स्कोर कार्ड में कुछ ही जाफा हो आपका स्कोर कार्ड जो हो दूसरा चेंज होकर आए NTA की तरफ से तो उमीद है अगर आप लोग ज्यादा से ज्यादा ट्वीट करोगे और NTA इस पर सुधार करना चाहे तो और जुड़े रहिए इसी के साथ हमारे चैनल दहिस्टोरिका के साथ वीडियो को लाइक कीजिए चैनल क को सबस्क्राइब कीजिए और ज्यादा से ज्यादा से शेयर कीजिए धन्यवाद